नमस्कार, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूँ Rakesh, आप लोगों के सामने स्वागत करता हूँ। मकर संक्रांति की शुभकामनाएँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग अपनी प्रिपरेशन में लगे हुए होंगे। K V S P R T, T G T, P G T और अदर एग्जाम्स के बारे में हम लोग एक पॉइंटेड लेक्चर कर रहे हैं। वैसे आप चैनल अगर स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे सिर्फ कंटेंट रिलेटेड चीज़ें ही मैं 90 के 95% ही हम लोग चलते हैं कंटेंट को लेके। कभी-कभी कुछ डिस्कशन करना बहुत ज़रूरी होता है, खासतौर से KVS के ऊपर। कई सारी चीज़ें आ रही हैं, बच्चे कई सारे अलग-अलग रूमर्स में लगे हुए हैं, या आगे के जो आने वाला समय है, कितना समय उनके पास, या कितने इस समय में, लास्ट के समय में, अंतिम समय बहुत ज़रूरी होता है, इंपॉर्टेंट भी होता है। खैर किसी भी परीक्षा के लिए उसमें कैसे लेके चीज़ों को चलना है उस पर थोड़ी सी बात करेंगे और फिर आप लग जाइए अपनी पढ़ाई में, है ना। चीज़ों को सबसे पहली बात तो अगर आप किसी भी एग्ज़ाम को प्रिपेयर कर रहे हैं, KVS हो चाहे कोई भी हो, चीज़ों को बहुत आसान बनाना होता है, है ना। आसान मतलब अब वो आसान बनता है दिमाग, दिमाग में शांति लाके, पेशेंस लाके। कहना नहीं चाहिए, लेकिन जो टीचिंग कम्युनिटी के बच्चे हैं ना, वो, वो थोड़े से बहुत जल्दी पैनिक हो जाते हैं, जिसका लोग फ़ायदा भी उठाते हैं। ऐसे लोग भी आपको सलाह देंगे जो, जिसमें कि जो आपसे शायद बौद्धिक क्षमता में नीचे हों, लेकिन फिर भी आप मजबूर रहते हैं अलग-अलग चीज़ों की बात मानने के ऊपर, और वहीं से आके थोड़ी सी मुश्किलें पैदा कर लेते हैं और आप अपनी प्रिपरेशन का जो सीधा रास्ता था उसको जटिल बना लेते हैं। खैर, दो तीन चीज़ों पे बात करनी है कि अभी परीक्षा को लेके कई सारी चीज़ें चल रही हैं, कब तक होनी है, क्या होनी है। मैंने इसके ऊपर एक लेक्चर नहीं बनाया, इतनी रामायण हुई, इतने तमाशे हुए, क्योंकि उनको कोई मतलब नहीं था। KVS हमेशा दो, हर साल हर बार 2013 से देख लीजिए, जब भी एग्जाम लेता है वो 3 से 4 महीनों में ले लेता है, 3 महीना एटमोस्ट, है ना। इस बार भी कोई नया नया नहीं होने वाला है। डेट आई कि फरवरी में हो सकता है, कोई लोग बोले मार्च में हो सकता है, कोई बोले अप्रैल मई में हो सकता है। किसी पे कोई रिएक्ट करने की नीड नहीं है। आप 3 महीने के टेन्योर से प्रिपरेशन शुरू करिए। नवंबर में वैकेंसीज आ गई थी, जो बिल्कुल ही ब्लाइंड बच्चा है वो भी नवंबर से लग जाए कि हाँ मुझे 2 से 3-4 महीनों में ही प्रिपरेशन करनी है प्राइमरी टीचर्स के लिए। प्राइमरी की अगर बात करें तो आपकी प्रिपरेशन के लिए इतना समय सफिशिएंट है। दूसरा TGT PGT के लिए, तो अगर आप TGT PGT में एकदम नए ही हो, कभी अपने सब्जेक्ट अपना पढ़ा नहीं, तो इतने टाइम में होगा भी नहीं। पहली बात ईमानदारी से बता रहा हूँ, क्योंकि इतने टाइम में आप जीरो से आके सोचो कि आप परीक्षा पास कर दो, आसान नहीं होता है वो। किसी परीक्षा में, चपरासी तक की परीक्षा में आसान नहीं होता है, है ना। आपको पहले का अनुभव या पहले का थोड़ा कंटेंट जरूर पढ़ा हुआ होना चाहिए। मैं TGT और PGT के लिए बात कर रहा हूँ। PRT में 3 महीने का समय सफिशिएंट मेरे हिसाब से। अगर परीक्षा फरवरी के लास्ट हफ्ते में भी होती है तो ये मान के चलिएगा आपको संपूर्ण समय मिला है। उसके एक्स्ट्रा का टाइम मिलता है तो आपके रिवीजन के लिए मिला है वो, तो रिवीजन करने के हिसाब से लगाइए। एक्चुअली हम लोग जो समय मांगते हैं, समय अपने दिमाग में सोचते हैं, वो अपने कंफर्ट जोन में रह के प्रिपरेशन करने के लिए सोचते हैं, इसीलिए हमें थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन हो जाती है जब वो हमारी प्लानिंग के हिसाब से चीज़ें नहीं होती हैं तो, है ना। बस और कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। 3 महीना से अगर आप पढ़ रहे हैं पिछले कुछ दिनों में तो सफिशेंट है, कोई ऐसा सिलेबस नहीं है। आ, हम मैथ को अगर छोड़ दें, मैथ को, EVS को थोड़ा अगर छोड़ दें, तो कोई ऐसा सिलेबस नहीं है जो दस दस बारह बारह दिन में कंप्लीट नहीं हो जाए। मैं सही बता रहा हूँ आपको। पेडागोजी हो, चाहे आपका हिंदी हो, चाहे अब आप कंप्यूटर और अगर रीजनिंग में भी पढ़ने में समय लगाएँगे तो चीज़ें ठीक नहीं है। आप मैथ वगैरह पढ़िए, वो सब चीज़ें अपने आप हो जाएगी। हम इस ऐसे डिजिटल दुनिया में समय रह रहे हैं कि पाँच नंबर का कंप्यूटर के क्वेश्चन ऐसे ही हल हल हो जाएँगे आपसे। ईमानदारी से बता रहा हूँ। ये वो टॉपिक्स हैं जो आप रोल नंबर आने के बाद भी कर सकते हैं, एग्जाम से तीन दिन पहले भी कर सकते हैं। इसको प्लीज़ ध्यान दीजिएगा। वर्तमान समय में आपको जो कोर सब्जेक्ट्स हैं, है ना, उन पर थोड़ा ध्यान देना है। जैसे कि पेडागोजी में समय दे रहे हैं, मैथ में समय दे रहे हैं, ईवीएस में समय दे रहे हैं, इंग्लिश में समय दे रहे हैं, हिंदी में समय दे रहे हैं, वहाँ पे आपको वही एक समय है। फिर बच्चे घबराते हैं कि हमें सर टाइम ही नहीं मिल रहा है। टाइम तो है ही आपके पास, नब्बे दिन सौ दिन खूब होते हैं, लगे रहिए, करना क्या है। अननेसेसरीली डाइवर्ट होने से कुछ फ़ायदा होगा नहीं। और एक और चीज़, जो आप पढ़ रहे हैं ना, नाइन्टी परसेंट लोग वही पढ़ रहे हैं, तो कोई स्पेशल कंटेंट नहीं होता, कोई स्पेशल चीज़ें नहीं होती हैं। टॉपिक जो पढ़ रहे हैं आज के जब टाइम पे इतना कंटेंट है, जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं, अगर आप लोगों ने करिकुलम की बुक्स देखी होंगी जो भी, है ना, इस समय एन सी आर टी में, में जो निष्ठा प्रोग्राम चलता है वो भी अगर आप देख लो, सीधा सीधा उनका सिलेबस है, वहाँ से भी पढ़ सकते हो, चीज़ों को ओवरव्यू ले सकते हो। इसके साथ साथ दो साल का जो कोर्स आप लोगों ने पढ़ा है वो भी अगर आप थॉरली रिवाइज कर लो तो पैडागोजी में ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जो आपको नया लगेगा। नए टॉपिक में नई एजुकेशन पॉलिसीज़ वगैरह हैं, वो आपको थोड़ी सी देखनी होगी। तीसरी चीज़, ईवीएस में थोड़ा सा छः टॉपिक हैं, उसमें एक्सप्लोर करके बढ़िया से खींच के हम लोग पढ़ सकते हैं। मैं बता दूं कि ईवीएस करंट अफेयर हमारे जो मैं सिर्फ यूट्यूब पे ही करा रहा हूँ ना, उससे भी बाहर नहीं आएगा। क्वेश्चंस बता रहा हूँ मैं आपको, सही बता रहा हूँ। और अब मैं धीरे जल्दी ही मैं पैडागोजी के भी कुछ क्वेश्चंस लेके आऊँगा। और पैडागोजी बहुत, पैडागोजी के थ्योरेटिकल एस्पेक्ट के साथ साथ क्वेश्चंस करने पे ज़्यादा जोर दीजिएगा। अब आप कहोगे सर आप पैडागोजी कहाँ पढ़ाते हो? पैडागोजी ऐसी समस्या वाली बातें नहीं है, बस समय नहीं मिलता। मेरा सारा ओरिएंटेशन जीएस की ओर होता है, इसलिए मैं पैडागोजी से थोड़ा दूर रहता हूँ। अदरवाइज़ मास्टर्स मेरी एजुकेशन में भी है, है ना, एजुकेशन में भी मास्टर्स है मेरी और अच्छे अंकों के साथ है, तो उसमें समस्या नहीं है। अब दो तीन चीज़ें आप लोगों को देखनी है कि एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। एग्ज़ाम आप पीजीटी टीजीटी का पहले होगा, तो अगर आपने मल्टीपल एग्जाम भरे हैं तो पीजीटी और टीजीटी के लिए थोड़ा सा सब्जेक्ट अपना मजबूत करके रखिएगा, और जनरल पोर्शन आप करेंगे तो प्राइमरी आपका ऑटोमेटिक रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से प्रिपरेशन करिए। प्राइमरी में और पीजीटी टीजीटी में एटलीस्ट पंद्रह दिन का गैप मेरे हिसाब से एटलीस्ट दस बारह दिन का गैप मिलेगा, है ना, माइट भी गैप ज़्यादा भी हो जाए, पहले ये एग्जाम होंगे तो इन पर फोकस रखिएगा। दो तीन चीज़ें चल रही हैं सिस्टम में, जैसे कि b.ed का प्राइमरी में एलिजिबिलिटी के ऊपर बहुत तेज़ बहसें हो रही हैं, चीज़ें काफ़ी तेज़ चल रही हैं, है ना, काफ़ी अलग अलग न्यूज़ निकल के आ रही हैं। तो अगर आप कई सारे एग्जाम में एलिजिबल हो रहे हैं तो आप बड़े पेपर को भी अच्छे से ईमानदारी से दीजिएगा। मैं बता रहा हूँ टीजीटी में ना प्राइमरी के मुकाबले कंपटीशन कम दिखेगा आपको, बिकॉज बहुत से लोगों की एलिजिबिलिटी नहीं बनती है। जैसे एसएसटी वालों को बोल रहा हूँ, अगर आपने एसएसटी का भरा हुआ है टीजीटी का भी और प्राइमरी भी, तो एसएसटी पे फोकस जम के करिए अभी जब तक एग्जाम ना हो जाए, बिकॉज प्राइमरी से एक हफ्ता दस दिन पहले होगा, जनरल पोर्शन करेंगे तो प्राइमरी ऑटोमेटिक रेडी होगा और वहाँ आपका एनसीईआरटी नौवीं दसवीं का ही सारा सिलेबस है, ठीक है, बस उसमें कंटेंट लेवल ग्रेजुएशन तक आएगा। मैं एक लेक्चर लाऊंगा टीजीटी एसएसटी के ऊपर। दूसरी चीज़, बुक्स वगैरह को लेके, सिलेबस वगैरह को लेके कई सारी परेशान हो रहे हैं लोग। तो सिलेबस को ना मैंने जैसा बोला था कोर सब्जेक्ट्स में बांटिए। जीएस तो बहुत नाम मात्र का आएगा, चाहे तीन चार क्वेश्चन आएंगे। करंट अफेयर्स अच्छे से करिए, मेरे चैनल से हो जाएगा। ईवीएस सब अच्छे से कर लीजिए। पैडागोजी के लिए स्टैंडर्ड बुक्स अगर आपने नहीं ली हैं तो कोई भी एस के मंगल वगैरह है, कोई भी एक स्टैंडर्ड बुक ले लीजिए। और क्वेश्चंस आपको जहाँ से मिले, आप फ्री हैं, कोई भी अच्छी चीज़ें देखें वहाँ से क्वेश्चंस करते रहिए। और उन जो क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं उनके एक्सप्लेनेशन थोड़े से देखते रहिए, या उनके वो क्यों गलत हुए हैं उनके ऊपर थोड़ा सा डिबेट के रूप में अपने टॉपिक को एनहांस करिए। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरी चीज़, बच्चे ये पूछते हैं कि अभी हमें मॉक टेस्ट लगाने चाहिए या क्या करना चाहिए। मॉक टेस्ट से अच्छा मैं आपको कहूँगा कि आप अभी जो सब्जेक्ट कर रहे हैं उसको ना उसके क्वेश्चंस ही करिए उस दिन। थोड़ा सा आपको देखिए पचास परसेंट काम तो कॉन्फिडेंस का होता है यार। कॉन्फिडेंस अगर आप मार देंगे ना अपना तो फिर चीज़ें बड़ी गड़बड़ हो जाती हैं। कॉन्फिडेंस मारने की नहीं, बढ़ाने की चीज़ है। दूसरी तीसरी चीज़ क्या है कि रिवीजन के लिए कि पहले हम सब कुछ कर लें फिर रिवीजन करें, बहुत ही डेंजरस अप्रोच है उन परीक्षाओं के लिए जो कि कम समय के टाइम बाउंड फ्रेम में होती हैं। आज आप जो पढ़ रहे हैं मेक श्योर कि कल आपने जब पढ़ना शुरू किया तो आज वाला स्टार्टिंग, आज वाला आप कल एक घंटा रिवाइज करेंगे पहले, फिर आगे चलेंगे। मतलब रिवीजन बहुत साइंटिफिक चीज़ होती है। अगर आज आपने कुछ अच्छे से बहुत तगड़े से पढ़ लिया है, है ना, और उसे पंद्रह दिन तक छोड़ दिया आपने, सोलहवीं दिन आपके लिए एकदम फ्रेश रहेगा, वो कुछ नहीं आता होगा उसमें से आपको, clean slate, hardly twenty percent retention होगा आपका। लेकिन आज आपने पढ़ा, उसको कल आपने एक बार रिवाइज कर लिया, दो तीन दिन बाद फिर आपने हल्का सा रिवाइज कर लिया, क्वेश्चन के माध्यम से रिवाइज कर लिया, वो चिपक जाएगा, है ना। आज आपने जो पढ़ा एक दो दिन लगातार आपने उसको रिवाइज कर लिया ना, वो फिर सेट हो जाएगा। ये थोड़ा ध्यान देना है आपको। मैथ कई कई टॉपिक होते हैं कि हम 180 में से 180 लाएंगे, ऐसा हो नहीं सकता। सबके अपने अच्छे सब्जेक्ट होते हैं, सबके कमजोर सब्जेक्ट होते हैं। अब मैथ किसी का अगर 20 साल की उम्र तक मजबूत नहीं हुआ है तो आप सोचोगे कि 20 दिन में मजबूत कर लोगे या किसी कोर्स से मजबूत कर लोगे, नहीं होगा ऐसा। तो रियलिस्टिक अप्रोच रखो। माइट भी आप पैडागोजी में 50-45 तक का टारगेट लीजिए अगर आपकी पैडागोजी अच्छी है, लेकिन अगर आपकी मैथ कमज़ोर है तो आप ये सोचिए कि मुझे अगर 20 में से 20 नंबर का मैथ आता है तो मैं 12-13 नंबर पर संतुष्ट हो जाऊंगा या हो जाऊंगी, उसके हिसाब से पढ़िए। सेवन्थ और एट्थ क्लास की जो एनसीईआरटी है, इवन नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी, वही सिलेबस है। कुछ भी नहीं करना तो उन बुक्स के क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हो, चाहे आप कितने भी कमजोर हो गणित में, बिकॉज वो सातवीं आठवीं के बच्चों के हिसाब से बनाई गई है, वो कर लीजिए। और ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल्स करने की कोशिश कीजिए, अनसॉल्व की ओर मत जाइए इस समय में। अगर आपको मैथ में दिक्कत है तो काटिए चीज़ों को, जैसे कि आपके 25 तक के स्क्वायर रूट आने चाहिए, 25 तक के क्यूब कर लीजिए, टेबल्स कर लीजिए अच्छे से, या आपके दो तीन क्वेश्चन 20 में से सिंप्लीफिकेशन के होंगे जो उसी में से आपके हल हो जाएंगे। क्यूब मतलब बेसिक बेसिक कंसेप्ट आप पढ़ लीजिए, वो छोटी किताब, किताबों से आपको होगा। आप सीधे आर एस अग्रवाल या बड़ी कॉम्पिटेटिव किताब पढ़ेंगे तो आपको समझ ही नहीं आएगा, वो तो एस एस सी लेवल की है, वो तो कॉम्पिटेटिव लेवल की है, लेवल आपका निचले स्तर पे है, तो निचले स्तर की किताब पढ़िए, फ़ायदा होगा। पैडागोजी में जो मैं बता रहा हूँ कि बिल साठ में से पच्चीस तीस क्वेश्चन ऐसे होंगे जो जनरल कॉन्सेप्ट के ऊपर होंगे, मतलब क्लासरूम सिचुएशन, वो किसी किताब से नहीं, किसी सिलेबस से नहीं आएंगे। वो एक रोल क्या होता है टीचर का, है ना, टीचर की क्या क्वालिटी होती है, किसको नहीं पता टीचर की क्या क्वालिटी होती है यार, है ना। लीडरशिप में किसी इंडिविजुअली क्या लीडरशिप होती है, आप किसी भी क्षेत्र में देख लीजिए लीडरशिप क्वालिटी क्या क्या होती है, वही उन्हीं के ऊपर क्वेश्चन आएंगे, है ना। तो कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं बहुत जनरलाइज्ड हैं, ठीक है। और पेडागोजी में तो अच्छी बात यह है कि जो थ्योरी वाला पोर्शन है, जो प्योर साइकोलॉजी वाला पोर्शन है, वो तो बहुत थोड़े से में सिमटाया हुआ है, तो ज़्यादा चिंता वाली बात ही नहीं है। इस समय में आप फोकस करिए लैंग्वेज पे, इंग्लिश में से मार्क्स खींचने की। हिंदी में तो आप क्या चाहेंगे, इंग्लिश में से मार्क्स नहीं छोड़ो, आप मैथ में से मार्क्स नहीं छोड़ो, आप ईवीएस में से नहीं छोड़ो, जीएस करंट अफेयर दस नंबर का है, वहाँ से छः सात नंबर आने चाहिए, है ना। वहाँ पे आपका रीजनिंग जब रोल नंबर आ जाए तब देख लेना, हार्डली सात आठ टॉपिक है, आपके दस पंद्रह घंटे में हो जाएगा वो। पीडीएफ अगर कंप्यूटर कहीं से मिल जाए तो कर लेना, ग्रुप में होगा तो मैं डाल दूंगा, वो उससे हो जाएगा कंप्यूटर की। बाकी सब्जेक्टों में इतना आपको परेशान होना नहीं है। फिर देखिए टाइम कितना है आपके पास। अगर आप एक से अधिक परीक्षा दे रहे हैं तो मैं कहूँगा कि आप पहले जो परीक्षा है उस पर ज़रूर फोकस करिए, ये नहीं कि यार सीटें कम है तो इसको ना दें। और जो b.ed वाले प्राइमरी में हैं वो अपने tgt pgt वाले पेपर को हल्के में बिल्कुल मत करिएगा, यहाँ बना के रखिए। बिकॉज जो मैं तो ये पर्सनली सोचता हूँ कि b.ed रहे इसमें तो ठीक है, अदरवाइज बहुत बड़ा कियोस हो जाएगा, है ना, बहुत से बच्चों के साथ समस्याएं खड़ी हो जाएंगी। तो b.ed मेरे हिसाब से जैसे एनईपी 2020 में चीज़ें सरकार का विज़न जैसे है इसको लेके, b.ed को लेके, उस हिसाब से b.ed रुकनी चाहिए, b.ed रहनी चाहिए मेरे हिसाब से। अब सुप्रीम कोर्ट का क्या ऑर्डर होता है ये पटाक्षेप ही हो जाएगा, है ना, अंतिम चरण है तो सुप्रीम कोर्ट के बाद फिर कोई बात बनेगी नहीं। अब कई चीज़ें हैं कि एनसीटी के पास तो रिक्रूटमेंट रूल्स निर्धारित करने की ताकत होती है टीचिंग के लिए, अब उन्होंने ही किया है। खैर, तो जो b.ed वाले हैं ना, उन्होंने जितने फॉर्म भरे हैं सब पे भाई दाव लगा के रखिए आप लोग, ठीक है। सोल प्राइमरी पे मत जाइए, मैं ईमानदारी से बोल रहा हूँ, कुछ नहीं पता कि डिसीजन किस किस ओर आएंगे, है ना, बिल्कुल से बता रहा हूँ आपको। पर्सनली मुझे लगता है कि शायद b.ed इन रहेगा, शायद एलिजिबल रखें b.ed को, जहाँ तक मुझे लगता है। बाकी नहीं कह सकते कि क्या कुछ होगा और क्या कुछ होना चाहिए। ज़्यादा बेहतर और समझदार लोग सिस्टम में हैं, वो जो डिसीजन लेंगे शायद ठीक लेंगे। तो दो तीन चीज़ें हैं। आप अभी भी ये मान के चलिए कि आपके पास अगर प्राइमरी के लिए है तो महीना भर का समय आपके पास होना चाहिए, कम से कम बीस पच्चीस दिन पहले आपको खबर भी मिल जाएगी एग्ज़ाम की। तो अगर फरवरी में एग्ज़ाम होने हैं तो बाईस चौबीस तक पता लग जाएगा जो भी होना है, ठीक है। उसमें ज़्यादा परेशान नहीं होना है, भक्त नहीं बनना आपको, परेशान नहीं होना है। सेंसेशनलाइजेशन से अपने आप को दूर रखिए। सनसनी फैलने फैलाने वाले लोग और सनसनी में एंजॉय करने वाले लोगों से दूर रहिए। ऐसे लोग का सिलेक्शन नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ। ऐसे लोग सिर्फ गॉसिप करते रहेंगे। फ़ोन बंद रखिए, अपना मोबाइल बंद रखिए, पढ़िए, कंटेंट समझ नहीं आ रहा वो देख लीजिए, कहीं से कोर्स पढ़ रहे हो वो कोर्स पढ़ो, अपना सो सो नहाओ खाओ बैठो, बस यही बस तीन चार पाँच चीज़ें करिए और ज़्यादा कुछ नहीं।
समझ रहे हैं? जितना एक्स्ट्रा आप सोचेंगे उतनी समस्याएं होंगी। एंड रिजल्ट पे नहीं पहुंचना कि इंटरव्यू कैसे होगा। अरे रिजल्ट रिटर्न निकालो, रिटर्न क्वालिफाई होते तुम्हारे अंदर इतना कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि कुचल दोगे इंटरव्यू को यार तुम। पहले रिटर्न पे फोकस करो, ठीक है। खैर ज़्यादा हो गया तो एक, एक दो बार और मैं थोड़ा सा इस पर डिटेल पॉइंट, अ, कुछ कंटेंट लेके आऊँगा, फिर हम लोग अपने जो ओरिजिनल कंटेंट था उसके ऊपर चलेंगे, ईवीएस के ऊपर, करंट अफेयर के ऊपर, पैडागोजी के भी कुछ क्वेश्चंस लाएंगे, ठीक है। तो पढ़ती रहिए बढ़िया से, मस्त होकर मेहनत करते रहिए। एन आई ओ एस के नोट्स हैं वो पढ़ लीजिए, निष्ठा एन सी आर टी है वहाँ से चीज़ें पढ़ लीजिए, बहुत डिजिटल सोर्स पड़ा हुआ है, ठीक है। बस ज़्यादा टेंशन में नहीं पढ़ना है। Bye bye, thank you, thank you.